कोश्चन में क्या बोले हैं राइट टू डिफ्रेंट वेक्टर्स फूर्स है वेविंग सेम मैगनिटूड ठीक है मैगनिटूड उनका सेम होना चाहिए तो कोई भी लिख सकते हैं से आई कैप प्लस टू जे कैप ठीक है और एक वेक्टर सब्सक्राइब क्या करें हम इसके को लोज करें था शुख सब्समॉम बस्तव करते हैं एक यहां पर मैंनिटूड निकालेंगे तो यह कितना जाहेगा रूट पाइफ और ऐसी एक अगर डीटूड निकालेंगे तो तो अगेन वही 2 स्क्राइल प्लस 1 स्क्राइल तो भी आपकर रूट फाइव अलेगा बट यह दोनों वेक्टर्स क्या हैं इकोल नहीं है डिफ्रेंट वेक्टर्स हैं क्योंकि एकोल एक्टर्स कब बोलेंगे हम जब दोनों में आई और जे की वैल्यू सेम हो तब एक्वल हों तो इसका सेव क्या करते हैं तो इसका सेव डिफ्रेंट वैक्टर्स कि से में रहती है यह जब हुँ किसी नॉर्मल स्क्राइब नुम्बर में तो उनकी डिरेक्शन सेम रहेंगी तो कभी भी हमें पॉइंट से अगर वेक्टर बनावें तो क्या करना है तर्मिनल माइनस इनिशल करना है तो एक्स कॉम्पोनेंट इसके क्या हो जाएंगे माइनस फाइब माइनस टू माइनस फाइब माइनस टू तो यह एक्स कॉम्पोनेंट होगे माइनस सेवन और य का कॉम्पोनेंट क्या हो जाएगा सेवन माइनस वन यानि की 6 तो अगर हम इसको ऐसी बता रहे हैं तो यह आपके इस color component होगए अगर हमें इसे vector form में बता ले हैं तो क्या करना पड़ेगा minus 7i cap and 6j cap यह आपके vector component होगए clear question में क्या बोला है हमें find the vector in the direction of the vector this clear हमें एक vector दिया हुगए 5i cap minus j cap plus 2k cap अब इसकी direction में हमें vector बनाना है जिसका magnitude क्या हो 8 unit तो पहले हमें इसकी direction में निकालना है direction का मतलब है पहले हमें इसका unit vector निकालना पड़ेगा suppose हमने इसको a vector मान लिया तो अब a unit vector निकालना है unit vector का formula क्या था vector divided by its magnitude clear तो vector हमने रिख दिया 5y cap minus j cap plus 2k cap और magnitude कैसे निकालेंगे अंडर root x square plus y square की value plus z square की value clear तो क्या जाएगा आपका नीचे क्या बन जाएगा root की अंदर 5 plus square 25 plus 1 plus square 1 रहेगा आपका minus 1 ठीके और 2 square 4 तो root 30 simplify कर सकते है root 30 को नहीं तो as it is any 5 upon root 30 i cap minus j upon root 30 plus 2k upon root 30 clear यह ऻपका unit vector is का अब हमें एक vector बताना है जो क्या है उसका magnitude 8 है और इसकी direction में ता तो हमें क्या करना है 8 a cap देखको a cap का मतल है तो unit vector क्या denote करते है उसका magnitude बताता है वो सिर्फ direction denoteे तो हमें ऐसा vector बनाता है जिसका magnitude 8 हो और direction उस vector की ONE तो अब क्या बन जाएगा आपका 8-5-40-I-CAP अपन रूट 30-8-J-CAP रूट 30 अपन में और प्लस 2-8-16-K-CAP अपन रूट 30 क्लियर पुश्चेन नम्पर 11 में क्या बोला आपको प्लस 4-K-CAP एक वेक्टर आपको यह दिया हुआ है और दूसरा वेक्टर क्या दिया है 4-4-4-4-I-CAP अगे 6-6-J-CAP प्लस-8-K-CAP अब इसमें देखो इसको सब्सक्राइब आमने X1-Y1 है Z1 बोल दिया सब्सक्राइब और इसको X2, Y2 और Z2 अब आपको देखना है अगर X1 अपॉन X2 की रेशो इस X1 अपॉन X2 इक्वास दू Y1 अपॉन Y2 इक्वास दू Z1 अपॉन Z2 आ रहा है तब आपके दो वेक्टरस को हम को लिनियर बोल सकते हैं क्लियर हुआ कंसेप्ट? कोई भी दो वेक्टरस आपके को लिनियर कब होंगे? जब X1 अपॉन X2, Y1 अपॉन Y2 और Z1 अपॉन Z2 आपस में क्या हो? इक्वाल हों तब आपके वो दोनों वेक्टरस क्या होंगे? को लिनियर होंगे? तो अगर हम यहाँ पर देखें 2 अपॉन माइनस 4 आएगा X1 अपॉन X2 ठीके? Y1 अपॉन Y2 क्या आएगा? इसको सिंप्लिफाई करेंगे तो क्या बनेगा? माइनस 1 पाइ 2 Y1 अपॉन Y2 माइनस 3 अपॉन 6 इसको भी सिंप्लिफाई करेंगे तो माइनस 1 पाइ 2 Z1 अपॉन Z2 4 अपॉन Mाइनस 8 तो इसको भी सिंप्लिफाई करेंगे तो माइनस 1 अपॉन 2 तो 0 एकॉल है तो देरफोर थीस वेक्टर्स आर को लीनियर ठीके? देखो इसको फाइंट देरेक्शन को साइन आप दा वेक्टर I cap plus 2 J cap plus 3 K cap तो इसको डेरेक्शन को साइन निकालना तो आप क्या करोगे? पहले इसका unit vector निकालो तो unit vector निकालने के लिए vector divided by magnitude तो क्या हो जाएगा? I cap plus 2 J cap plus 3 K cap divided by under root 1 का square plus 2 का square plus 3 का square ठीके? तो क्या हो जाएगा? अंडर रूट में क्या जाएगा आपका नीचे पता हूँ सावल करके बटाफट 14 ठीक है तो आप तीनों के नीचे लगलग कर देंगे आई अपान रूट 14 प्लस 2J अपान रूट 14 प्लस 3K अपान रूट 14 यह यह यूनिट वेक्टर होगा आप इसमें आप डेरेक्शन को साइन बताने हैं तो डेरेक्शन को साइन आपकी जो X,Y,Z की वेल्यू है यूनिट वेक्टर में वही आपके डेरेक्शन को साइन है तो वह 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 बन अपान रूट 14 कॉमा 2 अपान रूट 14 कॉमा 3 अपान रूट 14 यह आपके डायरेक्शन को साइन होगा है, ठीक है, यह यह देखो, 14th question में आपको क्या given है, show that the vector, I plus J plus K, यह यह vector है आपका I plus J plus K, वो आपको दिखाना है, कि equally inclined है, OX, OY, OZ पर, अब यह equally inclined हमें कैसे पता जलेगा, जब इसमें वेठा आपका जो direction को साइन है, वो अगर तीनों के equal आजेंगे, तब हम दो लेगे कि वो equally inclined है, तो इसमें again आपको direction को साइन निकालने है, तो direction को साइन निकालने के लिए formula पहले ही unit vector निकालने है हमें, clear, तो क्या हो जाएगा, I plus J plus K divided by under root 1 square plus 1 square plus 1 square, so under root 3 बन जाएगा, यानि I cap by root 3 plus J cap by root 3 plus K cap by root 3, clear, तो आपका क्या हो जाएगा direction को साइन, तीनों क्या हो जाएगे, 1 by root 3, comma 1 by root 3, comma 1 by root 3, बन तीनों एक्सिल पर जो आपके direction को साइन बन रहे हैं, वो equal है, यहीं हमेश हो गरना दो इस question में, section formula देख लो, section formula पिटा, की दो टाइप से, आपका suppose, दो vector हो गए A और B, ठीके, अब उसे कोई क्या कर रहा है, एक vector उसको divide कर रहे हैं इंदर ratio, M ratio N में, ठीके, तो अब अगर उस vector को आप निकालना चाहते हो, तो उसके लिए formula क्या होगा, C vector equals to M, B vector plus N, A vector divided by M plus N, अगर वो उसको internally bisect कर रहे हैं तो, last year आपने पढ़े था, पढ़ा था यह चीज की आपका जो point है, वो यहां तो internally bisect करेगा, यह externally bisect करेगा, क्योंकि यह three dimensional में है, ठीके, तो internally भी bisect हो सकता है, externally भी bisect हो सकता है, M plus N, अब यहां पर आपके जो M और N होंगे, वो तो pure numbers होंगे, clear, तो जब vectors को हम उन से multiply करेंगे, तो उतने times वो हो जाएंगे, clear, फिर आपको X वालों को X से minus करना है, Y वालों को Y से करना है, ratio given है, two ratio one और दोनों vectors आपको given है, यानि A vector आपका क्या हो गया, I plus 2J, 2J minus K, clear, और B vector क्या हो गया, minus I cap, plus J cap, plus K cap, और ratio आपको क्या given है, two ratio one, clear, तो अब हम इसमें दोनों करने के लिए बोला है, पहले internally and then externally, so internally करेंगे तो क्या होगा, पहले internally कर रहे हैं, तो यह बादा formula भी यूज करेंगे, यानि C vector हमारा क्या बनेगा, M into B vector, यानि 2 into B vector, minus 2 I cap, plus 2 J cap, plus 2 K cap, ठीके, plus N into A vector, यानि 1 into A vector करेंगे, तो same यह रहेगा, I cap, plus 2 J cap, minus K cap, upon M plus N, यानि 2 plus 1, that is 3, तो क्या जाएगा आपका अंसर, minus 2 I cap, plus I cap, क्या बन जाएगा, minus I cap, plus 2 J, plus 2 J, plus 4 J, plus 2 K cap, minus K cap, यानि, plus K cap, divided by 3, और फिर 3 को तीनों के निक्चे अलग सेपरेटली बता देंगे, minus I cap by 3, plus 4 by 3 J cap, plus 1 by 3 K cap, इसमें भी 1 by 3 कर लो, 1 by 3, 1 by 3 I cap, clear? तो internally इस तरीके से निकाल दीया, same externally निकालने, तो क्या करेंगे? बस यहाँ पे minus आजाएगा, तो और bracket लगा के बिटा, ठीक है, minus पूरे को कर रहे हैं हम, तो bracket लगा के solve करेंगे उसे, और नीचे भी 2 minus 1, 1 यह हो जाएगा, फिर उस टाइंग पर, clear? mid point के लिए, आपका formula क्या हो जाएगा? C vector equals to A plus B vector, divide by 2, तो यह हो जाएगा, तो पहले वाँ पे वेक्टर बनाना पड़ेगा, अचा नहीं, 16th question में दिया क्या हुआ है आपको, 16th question में आपको position vector बताना है, mid point का, तो पहले आप mid point निकालोगे उसका, mid point का formula क्या था? X equals to X1 plus X2 by 2, Y के लिए Y equals to Y1 plus Y2 by 2, और Z के लिए Z1 plus Z2 by 2, तो वाँ पे पहले तीनो values निकालोगे, X by Z की क्या क्या होंगी? बताओ, X की 2 plus 4, 6 by 2, यानि की 3 हो जाएगी, Y की 2, 2 और Z की 1, अब इसका position vector बनाना है, तो अब vector हमारे ज्या मन जाएगा, फाइनली यानिकी 3 I cap, plus 2 J cap, कि ये vertices हैं आपके, A vector आपका क्या है, 3 I cap, minus 4 J cap, minus 4 K cap, B vector, 2 I cap, minus J cap, plus K cap, और C vector है आपका, I cap, minus 3 J cap, plus minus 5 K cap, ये ज्यान से देखो मिटा हैं, ये क्या हैं, vertices हैं, ठीकें, अगर हम सपोज ये triangle बना रहे हैं, तो ये इनके vertices हैं, हमें अगर इसको right angle triangle प्रूफ करना है, तो right angle triangle के लिए आपकी पायता गोरस्तियोरा, कि side, 2 sides J square का sum, तीसरी side J square के equal आना चाहिए, तो हमें पहले याप इनकी side बनानी पड़ेगी, तो ये A vector है और ये B vector है, तो side अगर हम बनाएंगे इनकी, तो वो क्या बनेगी, A B का whole vector, clear, तो A B का whole vector आपका कैसे बनेगा, B minus A, clear, B minus A किया, तो minus, I cap, minus J, plus 4J, तो plus 3J cap, K plus 4K, 5K cap, clear, A B vector मना है हमने, ऐसे ही BC vector मना है हमने, तो BC vector क्या बनेगा, आपका C minus B, यानि, I minus 2I, minus I cap, minus 3J, plus J, तो क्या बन जाएगा, minus 2J, minus 5K, minus K, minus 6K cap, फिर उसके बाद हमें क्या करना है, CA vector मना है बेटा, यह जान से देखो, order में बनाना है, यह नहीं कि, A, B, B, C, A, C, अपने तिन साइट निकाल दी, A, B, B, C, CA, ऐसे तिन साइट सापकी निकलेंगी, तो CA vector आपका क्या हो जाएगा, CA क्या होगा, A minus C, यानि, 3I minus I, I, यानि कि, 2I cap, minus 4J, plus 3J cap, तो, minus J cap, minus 4K, plus 5K, यानि कि, plus K cap, अब हम क्या करेंगे, अब इन तीनों का, हम magnitude निकालेंगे, A, B, Vector का magnitude निकाला हमने, तो वो कितना जाएगा, 1, under root, 1 का square, plus 3 का square, plus 5 का square, कितना बन जाएगा, AB Vector आपका 35 वागिया, magnitude, ऐसी BC Vector का magnitude हमने निकाला, तो 1, plus 4, 5, और plus, 36, तो that is, under root, 41, ऐसी CA Vector का magnitude निकाला हमने, 2 का square 4, plus 1, plus 1, तो under root, 6, तो अब हम यहाँ पे देख रहे हैं, कि AB Vector का जो magnitude है, उसका जो square है, उसको अगर हम, CA Vector के magnitude में, के square में add कर दें, तो आपका क्या बन रहा है, BC Vector का magnitude का square बन रहा है, यानि यह Vector क्या है हमारी, Vector का magnitude उसकी side denote करेगा, clear, यह पूरा Vector, इसका magnitude इसकी side denote कर रहा है, side की measurement, same यह और यह, तो यानि आपकी AB Vector, और CA Vector का square का sum, किसके equal आगया, BC Vector के square की equal आगया, तो therefore, these are the vertices of, right angle triangle, अब इसमें अगर हमें पूछा भी हो, कि right angle आपका किन vectors के बीच में बन रहा है, या किस vertex पे बन रहा है, right angle triangle, किस vertex पे बन रहा है, तो वो हम कैसे बता सकते हैं, आपकी high part news वाली side कौन सी हो गई, BC, तो A Vector पे 90 degree बन रहा है, A Vector is perpendicular, clear, यानि कि A Vector पे जो दो Vector बन रहे हैं, CA और AB, यानि AB Vector is perpendicular to CA Vector, ठीक है, इस question में देखो, हमें क्या बोला हुआ है, आपको डाइगराम के बने side में देखो, A, B, then, BC, clear, and then, A to C आपका क्या बन जाएगा उसका, resultant, clear, तो अगर हम इसको जिमेट्रिकली देखें, तो AB Vector प्लस BC Vector, किसके equal है, AC Vector बोलेंगे, CA Vector बोलेंगे, बताओ, AB प्लस BC, AC Vector के equal है, क्योंकि जिस तरह डाइएग्शन उसके according, आपका AC उसके resultant दिखा रहे, तो अब या तो यह सही है, या अगर हम AC Vector को इधर shift करें, तो क्या हो जाएगा, AC Vector माइनस में हो जाएगा, 0 Vector, यह बन जाएगी आपकी final equation, clear, तो अब इसको देखो, first thing basically, मतलब यह आपका result है, इसका, अब इसमें पूछा, इसमें कॉंसर्ट टू नहीं है, तो अगर हम first वाला लेकें, तो first वाले में इन्होंने क्या क्या क्या, AB प्लस BC है, AC की जगे, इन्होंने CA कर दिया, अगर हम वेक्टर को आगे पीछे कर दें, बहुता, AC की जगे, अगर हम CA लिख रहे हैं, तो minus की जगे, फ्लस हो जाएगा, क्यों, क्योंकि, CA वेक्टर, is equal to minus AC वेक्टर, थेक्टर अगर आप direction change कर रहे हो, किसी वेक्टर की, तो वो उसका negative होता है, तो आपकी अगर इसके according देखे, तो first equation सही है और गलत है, सही है, first वाली यह, तो यह correct बन सकती है, second वाली में तो यही आपको दी हुई है, तो second भी सही है, third वाली, AP plus BC minus CA, अब देखो, first वाली आपने सही बोली है, AP plus BC plus CA, बट third वाली में इसको minus में CA बोल पर तो खोल सही नहीं हो सकती, तो third वाली आपकी wrong इसमें, ठीक है, और fourth वाली भी further check कर लो, fourth वाली में, AP minus CB कर दिये देखो, तो अब यहाँ पर BC की जगे अगर हम CB कर देंगे, तो यह minus हो जाएगा, और फिर further plus CA बोला हुआ है, तो fourth वाली भी correct है आपकी, ठीक है, सिर्फ आपकी third वाली wrong है,